बारिश के इस मौसम में सब्जीयों की कीमत आम आदमी के पहुत से दूर हो जाती है प्याज, आलू, टमाटर से लेकर हर इस सब्जी पचास रुपए की प्रती कीरों से उपर बिक रही है बैगन तो 80 रुपए के जी मिल रहा है राज्य के सब्जी बाजार का हाल बता रहे हैं सहयोगी अजयलाल सावन महिने में लगातार बारिश के बाद और सावन खत्म होने के बाद सब्जीयों के भाव में आग लग गये हैं सावन खत्म होने के बाद कई घरों में मीट मचली का भी सेवन ज्यादा शुरू हो जाता है लिहाजा प्याज की ज़र परती है प्याज का भाव हमारे साथ दुकांदार है शोक नगर के पास प्याज का भाव कैसे पहुँच गया और अब आपको हरी सब्वी के बारे में दिखाते हैं ये पटना वला परवल है ये परवल है पटना वला ये कैसे है? 1.5 सुनीए भाएया और आप नेनुआ पर आजाए ये है नेनुआ धरम देव जी नेनुआ काईसे है? 40 रुपे है? नेनुआ चालीस नेनुआ भी 40 रुपे कीलो है तर 50 रुपे कीलो नेनुआ आप लोग दाम बढ़वाते हैं हर जगा गूम के दाम इंफलेटेड रेट वता के ये अशोक नगर का रेट है अंदर में जाए बहुत मनेज से कम रेट में जादा है अशोक नगर 356 दिन आगे रहता है देखी भाई एक नई ख़वर है कि असोक नगर में जो सब्जी वाले हैं वो थोड़ा दाम चढ़ा के रखते हैं ऐसा इसलिए कि यहां के खरिदार अक्सर कार पे उतरे और सिधे एक किलो तॉल दो, दो किलो दे दो, चार किलो प्याज पैक कर दो इस चकर में भाव जादा ब आना होगा, लेकिन अमूमन प्याज के भाव सभी जगों पर एक जैसा ही है, एक रुप्या, दो रुप्य का अंतर आ सकता है, लेकिन प्याज का भाव अमूमन वैसा ही है, और टमाटर भी देखें यहां पर है, कैसे बिक्राश हैं टमाटर? तमाटर पचास, लोग बोलें कि असोग नगर वाले ज्यादा भाव चड़ा के रखते हैं, आप ज्यादा भाव रखते हैं सब्जी का, ज्यादा भाव ना रखते हैं, भाई, पहली नजर में विश्वास करना मुश्किल है, कि बैगन 80 रुप्य कीलो, और देखें कि मैडम सब्जी खर्द नहीं है, मैडम, 50 रुप्य किलो भिंडी, 700 ग्राम का भिंडी 35 रुप्य का, और बैगन भिक रहा है 80 रुप्य कीलो, केरण हिमंद के साथ अजय लाल, न्यू जलेवेन, लाइक अंड शेर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन, न्यूस लावन भार, सच है तो दिखेगा